आज हमने भगवान श्री गणेश जी के लिए भोग की थाल को तैयार किया है, जिसमें हमने खीर, भंडारे वाली आलू की सब्जी है, चटनी है, आलू बड़ा, मगज के लड्डू, सौंठ के लड्डू, पूड़ी, गुड़ के मोदक, इतनी सारी चीज़ों को हमने कैसे तैयार किया है, चलिए बनाते हैं। भंडारे वाली खीर की कंसिस्टेंसी कुछ इस प्रकार रहती है, ताकि दोने में भी दे सके या स्पून से भी प्रसाद रूप में हम बांट सकते हैं। गैस पर एक बड़ा सा पतीला रखने के बाद इसमें हमने 2 लीटर दूध को ऐड कर दिया है। क्वांटिटी कम या ज़्यादा हो सकती है। दूध आप पैकेट वाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ये दूध घर का ही है जो आमतौर पर दूध वाले लेकर आती हैं। इसे छानने के बाद ही ऐड करना है। गैस की फ्लेम को हाई करके चम्मच को घुमाते हुए 5 मिनट पका लेना है ताकि दूध ना गर्म हो जाए। गैस की फ्लेम को मीडियम कर दीजिए और इतना चम्मच को दूध में छोड़ दीजिए ताकि ज़्यादा गर्म हो तो उबाल ना आए। जब तक इसमें उबाल आती है हम और चीज़ों की तैयारी कर लेती हैं जो हमें इसमें ऐड करना है। तो मैंने 1 कप चावल लिया है। इस तरीके का मेजरिंग कप हर किसी के पास तो अवेलेबल नहीं रहता है ना, तब आप कटोरी से भी चावल को मेज़र कर सकते हैं। तो इस टाइप की कटोरी हर किसी के यहाँ पर अवेलेबल रहती है। इस कटोरी से भी आप 2 लीटर दूध में 1 कटोरी चावल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप घर के लिए बनाने वाले हैं तो थोड़ा सा चावल कम कर सकते हैं और भंडारे के लिए ये परफेक्ट है। अगर आप फिर भी मेजरिंग नहीं कर पाते तो कमेंट करो, मेरे पास परफेक्ट तरीका है जो दादी नानी के ज़माने से चला आया है। मैं वो तरीका भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। चावल में हमने पानी ऐड कर दिया है, हाथों से मसल करके धो लेंगे, पानी को निकाल देंगे। फिर एक बार पानी को ऐड करेंगे, एक बार फिर से इस पानी को निकाल लेंगे और जो चावल हमने वॉश किया है इसे ना दूध में ऐड कर देंगे। जब दूध में अच्छे तरीके से उबाल आने लगे तभी हमको चावल ऐड करना है। अब गैस की फ्लेम को बढ़ा देना है। दूध में ना कलछी को ऐड करके कंटिन्यू चलाते रहना है, क्योंकि दूध में चावल को ऐड करने के बाद छोड़ देते हैं तो तले में चिपक जाता है। इसे तब तक चलाते रहेंगे जब तक चावल अधपका ना हो जाए, यानी कि चावल जब तक कि पकने लायक कंसिस्टेंसी में आता है तब तक हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। अब हमें ना 2 लीटर दूध के हिसाब से शुगर को कितनी ऐड करना है वो देख लेते हैं। तो मैंने जिस कप से ना चावल लिया है उसी कप से 2 कप शुगर लिया है। आप 1.5 कप भी शुगर ले सकते हैं या फिर 1 कप भी शुगर को ऐड कर सकते हैं। चावल दूध में पक करके मिक्स हो चुके हैं। इसी समय पर हमें शुगर को ऐड करना है ताकि बहुत ज़्यादा पकाना ना पड़े, क्योंकि शुगर को ऐड करते हैं तो शुगर पानी छोड़ देती है, इसलिए थोड़ा सा हमें टाइम लगता है। अब शुगर को ऐड कर देते हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देना है और इस तरीके से चम्मच को चलाते हुए शुगर को घोलना है। जब खीर कुछ इस तरीके से पक जाती है ना तो बहुत ज़्यादा टाइम की ज़रूरत नहीं होती है, बस 5 से 10 मिनट में ही ये तैयार हो जाती है। तो इस तरीके से गाढ़ी होने के बाद हम ना कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। तो इसमें आधा चम्मच हमने इलायची का पाउडर ऐड किया है। इसे मिक्स कर देंगे। जैसे ही इलायची पाउडर अच्छे से मिक्स होता है इसमें ना थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, तो 1/4 चम्मच हमें छोटे चम्मच में 1/4 चम्मच ऐड कर देना है। तो इससे ना खीर में चीटापन नहीं आता है, टेस्टी बनकर तैयार होती है। आपने इस ट्रिक को फॉलो नहीं किया है तो मेरे कहने से एक बार इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करके देखिए। ये तैयार हो चुकी है। इसमें आप जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद करें ना उन्हें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने मखाना, किशमिश, काजू और बादाम ऐड कर दिए हैं। आपको नारियल वगैरह पसंद है तो उन्हें ऐड कर सकते हैं। मखाने को मैंने तोड़कर ऐड नहीं किया है, इन्हें ना डायरेक्ट ऐड कर दिया है क्योंकि ये गर्म खीर में घुल जाते हैं। सभी को मैंने मिक्स कर दिया है और चम्मच को इस तरीके से छोड़ दिया है ताकि 5 मिनट ये और भी पक जाए। अब ये तैयार है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं क्योंकि ठंडे होने के बाद ये थोड़ी सी थिक होगी। जल्दी से आप भी भंडारे वाली खीर को तैयार कर लीजिए। खीर थिक हो चुकी है, रेडी है भंडारे के लिए। चलिए आलू अंडा भी बना लेते हैं। ये देखिए एकदम हमने छोटा छोटा और बहुत ही बढ़िया क्यूट सा आलू बंडा बनाया है। इसे भी हम भंडारे में ही सर्व करेंगे। तो गैस पर पैन रख के अच्छे से गर्म कर लेंगे। इसमें ऑयल ऐड करेंगे और फिर ना बढ़िया सा टेस्ट देने के लिए हमने 1/4 चम्मच सौंफ का ऐड कर दिया है और 1 चम्मच हमने क्यूमन सीड्स ऐड किया है। और ये बढ़िया से क्रिकल हो जाए इसके बाद मैंने 1.5 टेबल स्पून कोरिएंडर सीड्स को थोड़ा सा दरदरा कुचल करके 2 टुकड़े बनाकर ऐड किया है। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अब गैस की फ्लेम एकदम लो कर देना है। सब्जी को चटपटा बनाने के लिए आधा चम्मच रेड चिली पाउडर का ऐड कर देंगे, 1 चम्मच कोरिएंडर पाउडर ऐड कर देंगे और आधा चम्मच हल्दी पाउडर का ऐड कर देंगे। इससे बढ़िया कलर आएगा। मसाले बढ़िया से भूनने के बाद मैंने 7 से 8 आलू बड़े साइज के इन्हें उबाल करके रखा था, अब मैश करके ऐड कर देंगे। इन्हें भून करके तैयार कर लेंगे। जो भी भंडारे वाले या भोग प्रसाद के लिए हम आलू बंडा बनाते हैं उसमें एक्स्ट्रा कोई चीज़ों का यूज़ नहीं होता है। बहुत ही सिंपल तरीके से इन्हें तैयार किया जाता है। आलू की सब्जी भूनकर तैयार कर लिए हैं। 1 चम्मच गरम मसाला का अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और खटास के लिए ना 1 चम्मच आमचूर पाउडर का ऐड करेंगे। इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। इसमें चाहे तो धनिया पत्ती ऐड कर सकती हैं। आलू बंडे वाली फिलिंग तैयार है। इसे ठंडा होने रख देंगे। तब तक हम घोल बना करके तैयार कर लेंगे। तो एक बाउल में 1 कप बेसन ऐड करेंगे। इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे बढ़िया से कलर के लिए और फिर धनिया पाउडर ऐड कर देंगे और थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए 1/4 चम्मच ना रेड चिली पाउडर का ऐड करेंगे, अपने स्वाद अनुसार नमक और फिर थोड़ी सी अजवाइन को हाथ से क्रश कर लेंगे और ऐड कर देंगे।
मिक्स कर देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए घोल बनाएंगे ताकि लम्स या गुठलियाँ वगैरह ना हो। इस तरीके से आप देख सकते हैं गुठलियाँ भी नहीं है और घोल हमारा परफेक्ट कंसिस्टेंसी में बनकर तैयार हुआ है। अब हमारी सब्जी भी ठंडी हो चुकी है तो हम बिल्कुल छोटे छोटे साइज का गोला बनाएंगे और इसे प्लेट में रखते जाएंगे। तो ये देखिए मिनी गोली हमारी बनकर तैयार है। दूसरी भी इसी तरीके से छोटी सी बनाकर तैयार कर लेंगे। एक साथ हम सारी गोलियां बनाकर तैयार कर लेंगे ताकि ना फटाफट से आलू बंडा बन जाए और कोई परेशानी ना हो। तो जब घोल में आप डालें ना तो 3-4 गोलियां एक साथ डाल लें। स्पून से इस घोल को गोली के ऊपर ऐड करें और फिर स्पून से भी ऐड कर सकते हैं, या फिर हमें ज़्यादा बनाना है तो हम हाथ से भी इन गोलियों को ऑयल में ऐड कर सकते हैं। आलू बंडे थोड़े से बड़े साइज़ में दिखे तो मैंने गोली को ना थोड़ा सा चपटा करके ऐड किया है, तो ये सिकने के बाद ना थोड़े से बड़े साइज़ में आए हैं। आप देख सकते हैं कि आलू बंडा हमारे सिक चुके हैं और इन्हें ना अब हम निकाल लेंगे। बचे हुए आलू बंडे भी इसी प्रकार सेक कर तैयार कर लेंगे। और मैंने आटे का डो भी बना कर रखा था ताकि थोड़ा सा फूल जाए और पूड़ियाँ भी हमारी फूली फूली बनकर तैयार हों। तो मेरी पूरियाँ भी बढ़िया सी फूल चुकी हैं, इन्हें निकाल लेंगे। और ये देखिए मेरे आलू की भंडारे वाली सब्जी भी तैयार हो चुकी है। अब बारी है भोग प्रसाद की थाली लगाने की। तो चलिए सबसे पहले हम खीर निकाल लेते हैं, फिर आलू की भंडारे वाली सब्जी और थोड़ी सी हमने टमाटर की चटनी बनाई थी उसे भी ऐड कर देंगे। फिर आलू बोंडा ऐड कर देंगे। भंडारे वाले आलू बोंडा ना बच्चों को इतने पसंद आते हैं कि खीर और पूड़ी को छोड़ देते हैं और बस चटनी और आलू बोंडा खाने के लिए तैयार रहते हैं। अब ना मैं यहाँ पर पूड़ी ऐड कर देती हूँ और ये मैंने मोदक बनाए थे, इसकी रेसिपी आप indian's kitchen queen पर देख सकते हैं। ये मगज के लड्डू और फिर सौंठ के लड्डू, इसमें दूध ऐड करके बप्पा को भोग लगाओ, भंडारा शुरू करो। आपको ये प्रसाद थाली पसंद आई है तो लाइक का बटन दबा करके indian's kitchen queen को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा।